हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप लोग? आई आप सब बहुत बढ़िया होंगे। और फ्रेंड्स आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। भाइयों आज मैं आपको इस वीडियो में BGMI के 3.2 update में आने वाले न्यू ट्रांसफार्मर मोड के बारे में बताने वाला हूं। और मैं आपको इस वीडियो में A7 royal pass के लीक्स भी दिखाने वाला हूं, तो आप लोग इस वीडियो में बने रहिए। भाइयों आप लोगों ने अब तक BGMI and PUBG के अंदर ममी सेट को तो देखा ही होगा, लेकिन आपको 3.2 के अपडेट में BGMI and PUBG के अंदर Mummy M416 की स्किन भी देखने को मिलने वाली है। मैं आपको इस वीडियो में Mummy M416 के लीक्स भी दिखाने वाला हूं, तो आप लोग इस वीडियो में बने रहिए। भाइयों आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, तो आप लोग इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना। अगर आपको हमारी ये वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो आप लोग इस वीडियो को लाइक कर देना और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। तो भाइयों विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम चलिए अब हम शुरू करते हैं। तो चलिए मैं आपको सबसे पहले 3.2 update में आने वाले New Mode को दिखा देता हूं। आप लोग देख सकते हैं आपको BGMI and PUBG के 3.2 के अपडेट में ट्रांसफार्मर का new theme mode देखने को मिल जाएगा। अगर आप लोग इस मोड को अभी खेलना चाहते हैं तो आप लोग पबजी बीटा को डाउनलोड करके खेल सकते हैं। अगर आपको पबजी बीटा डाउनलोड करने के बारे में नहीं पता है तो आप लोग हमारे चैनल पर वीडियो चेक कर लीजिए। मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर पबजी बीटा को डाउनलोड करने के बारे में और उसे विदाउट VPN खेलने के बारे में भी बताया है। तो अगर आप पबजी बीटा को डाउनलोड करके इस मोड को खेलना चाहते हैं तो आप लोग हमारे चैनल पर एक बार वीडियो को चेक जरूर कर लीजिए। तो चलिए मैं आपको इस मोड के बारे में बता देता हूं। भाइयों आपको इस मोड के अंदर एक हेलीकॉप्टर मिलने वाला है। आप लोग इरेंगल मैप के अंदर इस हेलीकॉप्टर को उड़ा सकते हैं। फिलहाल तो भाइयों बीटा वर्जन के अंदर बहुत ज़्यादा ग्लिच है, इसीलिए इस मोड के अंदर जब मैं इस हेलीकॉप्टर को उड़ा रहा था तो आप लोग देख सकते हैं ये हेलीकॉप्टर मुझे ऑटोमेटिकली जोन के बाहर ले जा रहा है। मतलब इसके ऊपर भाइयों मेरा कोई भी कंट्रोल नहीं है, इसके ऊपर सारा कंट्रोल पबजी वालों का है। और वो मुझे उड़ाते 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 देखिए आप लोग मुझे कहाँ पे जाके फेंक देते हैं। मतलब इस हेलीकॉप्टर ने तो मुझे बिल्कुल ही आउट ऑफ जोन पानी में फेंक दिया है। भाइयों बीटा वर्जन के अंदर अभी ये मोड टेस्ट हो रहा है, इसलिए इसके अंदर बहुत ज़्यादा ग्लिच है। जैसे ही ये वाला मोड हमारे BGMI and PUBG के अंदर आएगा ये सारे ग्लिच फिक्स हो जाएंगे। आपको इस मोड के अंदर भाइयों एक ट्रांसफार्मर मिलने वाला है, आप लोग उस ट्रांसफार्मर के ऊपर ड्राइव कर सकते हैं, आप लोग देख सकते हैं। और आपको इसके अंदर एक मैग्नेट वाली गन मिलने वाली है जिससे आप लोग किसी भी किसी भी आइटम को अपने पास खींच सकते हैं। आप लोग देख सकते हैं मैंने इस मैग्नेट वाली गन से किस तरीके से ग्लाइडर को अपने पास खींच लिया है। आप लोग इस मैग्नेट वेपन की मदद से किसी भी आइटम को अपने पास खींच सकते हैं और आप लोग इसकी मदद से किसी भी आइटम को बहुत दूर फेंक भी सकते हैं।
आप लोग देखिए, मैं आपको इसकी मदद से कूप आरपी को भी अपने पास खींच कर दिखा देता हूँ। भाइयों, इस गन की रेंज होने वाली, अगर आप लोग इस गन से ज़्यादा दूर से किसी आइटम को पिकअप करने की कोशिश करेंगे तो आप बिल्कुल भी पिकअप नहीं कर पाएंगे। अगर आप इस गन से किसी आइटम को पिकअप करना चाहते हैं तो आपको उस आइटम के 20-30 मीटर की रेंज में ही रहना है, जब ही आप उस आइटम को पिकअप कर पाएंगे। आप लोग देख सकते हैं मैंने किस तरीके से कूप आरपी को हवा में उड़ा दिया है। भाइयों, ये वाला वेपन बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। आप इसकी मदद से किसी भी एनिमी को भी उठाकर इधर से उधर फेंक सकते हैं। और आप लोग देख सकते हैं मैंने किस तरीके से इस गाड़ी को हवा में उठा के बड़ी आसानी से मैं इसे उठा के ले जा रहा हूँ। मतलब भाइयों, ये वाला मोड भी BGMI के अंदर बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त आने वाला है 3.2 के अपडेट में। तो चलिए अब मैं आपको इस वेपन की मदद से एनिमी को भी उठाकर दिखा देता हूँ। आप लोग देख सकते हैं मेरे सामने एक एनिमी है, मैंने किस तरीके से मैग्नेट वेपन की मदद से उसे अपने पास बड़ी आसानी से बुला लिया है। भाइयों, आप लोग इस मैग्नेट वेपन की मदद से किसी भी एनिमी को ट्रोल कर सकते हैं। आप लोग उसे उठा के हवा में इधर उधर फेंक सकते हैं, बंदा आपके सामने भाइयों कुछ भी नहीं कर पाएगा। आप लोग यहाँ पे लाइव प्रूफ के साथ देख सकते हैं मैंने किस तरीके से इस एनिमी को बहुत दूर फेंक दिया है। मतलब भाइयों, ये वाली गन तो बहुत ज़्यादा खतरनाक होने वाली है। आपको ये वाला मोड 3.2 के अपडेट में BGMI and PUBG दोनों के अंदर देखने को मिलने वाला है। अगर आप इस मोड के ऊपर एक कंप्लीट वीडियो चाहते हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता देना, मैं आपको इसके ऊपर एक कंप्लीट वीडियो बना के बता दूंगा। तो चलिए अब मैं आपको इस मोड की एक और बहुत ही बेहतरीन पावर के बारे में बता देता हूं। आप लोग देख सकते हैं आपको इस मोड के अंदर एक ट्रांसफार्मर मिलने वाला है। आप लोग इसके ऊपर ड्राइव कर सकते हैं और आप लोग इसकी मदद से बड़ी आसानी से फायर भी कर सकते हैं। अगर आप इस ट्रांसफार्मर की मदद से किसी भी बंदे को मारना चाहते हैं, आप किसी भी गाड़ी को ब्लास्ट करना चाहते हैं तो आप लोग बड़ी आसानी से कर सकते हैं। भाइयों, अभी बीटा वर्जन के अंदर बहुत ज़्यादा ग्लिच है, इसीलिए हम लोगों को इसके अंदर बहुत सी चीज़ें देखने को नहीं मिल रही हैं। जैसे ही बीटा वर्जन के अंदर अपडेट आना स्टार्ट होगा उसके बाद इन सारी चीज़ों को फिक्स कर दिया जाएगा और मैं आपको इसके ऊपर एक कंप्लीट वीडियो बना के बता दूंगा। भाइयों, आप लोग देख सकते हैं आपको इस मोड के अंदर एक जेट पैक भी मिलने वाली है। आप लोग इस जेट पैक की मदद से भाइयों आयरन मैन की तरह उड़ सकते हैं। आप लोग इस जेट पैक की मदद से एक लोकेशन से दूसरी लोकेशन पर बड़ी आसानी से जा सकते हैं। आप लोग देख सकते हैं इसकी स्पीड कितनी ज़्यादा है और मैं कितनी आसानी से एक लोकेशन से दूसरी लोकेशन पर बड़ी आसानी से जा रहा हूँ। भाइयों, अभी इस जेट पैक के अंदर थोड़े ग्लिच हैं क्योंकि हमें इसके अंदर कोई भी फायर करने का ऑप्शन देखने को नहीं मिल रहा है। जैसे ही बीटा वर्जन के अंदर थोड़े और अपडेट आएंगे उसके साथ में हम लोग इस जेट पैक की मदद से बड़ी आसानी से फायर भी कर सकते हैं। अगर आप लोगों को ये वाला मोड अच्छा लगा हो तो आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना और अगर आप लोग इस मोड के ऊपर एक कंप्लीट वीडियो चाहते हैं तो आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में एक बार ज़रूर बताना, मैं आपको इसके ऊपर एक कंप्लीट वीडियो बना के बता दूंगा।
क्योंकि भाइयों यह मेरा काम है, मैं आपको हर मोड के बारे में और BGMI and PUBG के लीक्स के बारे में हमेशा बताता रहता हूँ। तो भाइयों अगर आप लोगों ने अब तक हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो आप लोग हमारी वीडियो को लाइक कर दीजिए और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए, क्योंकि आपको हमारे चैनल पर हमेशा ऐसी ही वीडियो देखने को मिलती हैं। तो चलिए अब मैं आपको 3.2 के अपडेट में आने वाली न्यू मिथिक लॉबी को दिखा देता हूँ। आप लोग देख सकते हैं आपको 3.2 के अपडेट में ट्रांसफार्मर थीम से रिलेटेड एक लॉबी देखने को मिल जाएगी। भाइयों इन लीक्स का क्रेडिट मैट तमीजा बाईटी को जाता है तो आप उनका भी चैनल चेकआउट कर लेना। Thank you so much Matt Tamiza bro for this leaks. आप लोग देख सकते हैं भाइयों आपको 3.2 के अपडेट में सेकंड ये वाली लॉबी देखने को मिल जाएगी। आपको ये वाली लॉबी भाइयों अल्टीमेट सेट के साथ में देखने को मिलने वाली है। आपको 3.2 के अपडेट में टोटल तीन मिथिक लॉबी देखने को मिलने वाली है, जिनमें से आपको एक लॉबी पॉपुलरिटी बैटल के अंदर और आपको जिनमें से दो लॉबी अल्टीमेट सेट के साथ में देखने को मिल जाएंगी। आप लोग देख सकते हैं आपको 3.2 के अपडेट में तीसरी लॉबी ये वाली देखने को मिलने वाली है, आप लोग इसे भी देख सकते हैं। मतलब भाइयों इस लॉबी का तो मैं क्या कहूँ, मुझे तो ये वाली लॉबी बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त लगी है। अगर आपको ये वाली लॉबी थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो आप लोग इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो चलिए अब मैं आपको A7 royal pass के लीक्स दिखा देता हूँ। आप लोग देख सकते हैं आपको BGMI and PUBG के A7 royal pass के अंदर 100 आरपी का मिथिक सेट ये वाला देखने को मिलने वाला है और आपको A7 royal pass के अंदर 50 आरपी पर एक अपग्रेडेबल PP90 Bison की स्किन मिलने वाली है। आप लोग इस 100 आरपी के मिथिक सेट मतलब 100 आरपी के करेक्टर के हाथ में देख सकते हैं। आपको ये वाली PP90 Bison की स्किन 50 आरपी पर A7 royal pass के अंदर देखने को मिल जाएगी। आप लोग इस गन को भाइयों हमेशा की तरह लेवल थ्री तक अपग्रेड कर सकते हैं। आप लोग देख सकते हैं हमें बहुत टाइम के बाद BGMI and PUBG में रॉयल पास के अंदर कोई 100 आरपी का मिथिक सेट मेल देखने को मिल रहा है। तो आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताना कि आपको ये 100 आरपी का मिथिक सेट कैसा लगा। तो चलिए अब मैं आपको A7 royal pass के और लीक्स दिखा देता हूँ। आप लोग देख सकते हैं आपको A7 royal pass के अंदर एक मौली की स्किन मिलने वाली है, आप लोग इसे भी देख सकते हैं। तो चलिए अब मैं आपको A7 royal pass के कुछ और लीक्स दिखा देता हूँ। आप लोग सबसे पहले A7 royal pass का इलाइट पास और इलाइट प्लस पास का लोगो देख सकते हैं। आपको A7 royal pass के अंदर भाइयों फ्रेम भी देखने को मिलने वाला है, मैं आपको इस फ्रेम को भी दिखा देता हूँ। आप लोग सबसे पहले A7 royal pass का अवतार देख सकते हैं, उसके बाद आपको A7 royal pass का ये वाला फ्रेम देखने को मिल जाएगा और आपको A7 royal pass के कुछ इमोट मिलने वाले हैं, आप लोग इन्हें भी देख सकते हैं। भाइयों हो सकता है कि आपको A7 royal pass के अंदर ममी सेट से रिलेटेड कोई इमोट देखने को मिल जाए, क्योंकि आपको लीक्स के अंदर ये वाला इमोट देखने को मिल रहा है। लेकिन मुझे लगता तो नहीं है कि बीजे वाले हम लोगों को रॉयल पास के अंदर कोई इतना ज़बरदस्त इमोट देंगे। आप लोग देख सकते हैं आपको रॉयल पास के अंदर एक PP90 Bison की स्किन, एक QBZ की स्किन और एक विक्टर की स्किन और एक M24 की स्किन मिलने वाली है।
आपको ये वाली चारों वेपन की skin A seven royal pass के अंदर देखने को मिल जाएगी। भाइयों अभी फिलहाल A7 royal pass के कंप्लीट लीक्स नहीं आए हैं, जैसे इनके फुल लीक्स आएंगे वैसे ही मैं अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड कर दूंगा। तो चलिए अब मैं आपको 3.2 के अपडेट में आने वाले अल्टीमेट सेट के साथ आने वाली अपग्रेडेबल वेपन की स्किन दिखा देता हूँ। भाइयों आपको 3.2 के अपडेट में दो अल्टीमेट सेट देखने को मिलने वाले हैं। आपको फर्स्ट अल्टीमेट सेट के साथ में एक अपग्रेडेबल AKM की स्किन मिलने वाली है, आप लोगों को मैं दिखा देता हूँ। आप लोग देख सकते हैं भाइयों आपको 3.2 के अपडेट में फर्स्ट अल्टीमेट सेट के साथ में एक अपग्रेडेबल AKM की स्किन मिलने वाली है। अगर आपको AKM का वेट था तो आपको 3.2 के अपडेट में एक खतरनाक AKM की स्किन देखने को मिल जाएगी। आपको ये वाली AKM की स्किन फर्स्ट अल्टीमेट सेट के साथ में देखने को मिलने वाली है। आप लोग इस AKM की स्किन को भाइयों लेवल 7 तक अपग्रेड कर सकते हैं। मतलब मुझे तो ये वाली AKM की स्किन बहुत ज़्यादा खतरनाक लगी है। आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि आपको ये वाली AKM की स्किन कैसी लगी। तो चलिए अब मैं आपको Mummy M416 के लीक्स भी दिखा देता हूँ। आप लोग देख सकते हैं आपको BGMI and PUBG के 3.2 के अपडेट में एक Glacier Mummy M416 की स्किन देखने को मिल जाएगी। भाइयों आप लोग इस M416 की स्किन को लेवल 8 तक अपग्रेड कर सकते हैं। आपको इसके साथ में किल मैसेज भी बहुत ज़्यादा खतरनाक देखने को मिल जाता है और आपको इसकी लूट क्रेट भी बहुत ज़्यादा खतरनाक देखने को मिल जाती है। भाइयों इस M4 की स्किन को किसी भी BGMI या PUBG के डिजाइनर ने डिजाइन नहीं किया है, इसे हम लोगों की तरह नॉर्मल प्लेयर, किसी नॉर्मल प्लेयर ने डिजाइन किया। आप लोग उस प्लेयर की BGMI या PUBG ID को भी देख सकते हैं। भाइयों जिस प्लेयर ने इसे डिजाइन किया है वो BGMI player भी हो सकता है, PUBG player भी हो सकता है। आप लोग उसकी आईडी को सर्च करके देख सकते हैं। आपको इस पिक्चर के अंदर उस बंदे की आईडी भी देखने को मिल रही है। भाइयों आप लोग इस M4 की स्किन को लेवल 8 तक अपग्रेड कर सकते हैं। आपको इसके साथ में glorious moment, loot crate, kill message सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा खतरनाक देखने को मिल जाती हैं। भाइयों जैसे ही इस M4 के कंप्लीट लीक्स आएंगे वैसे ही मैं उन्हें अपने चैनल पर अपलोड कर दूंगा। तो अगर आप लोगों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में बेल नोटिफिकेशन को भी ऑल पर प्रेस कर दीजिए ताकि मैं जब भी उस वीडियो को अपलोड करूं तो उस वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। तो भाइयों आप लोग वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर प्रेस कर दीजिए। भाइयों आपको 3.2 के अपडेट में एक अपग्रेडेबल QBZ की स्किन भी मिलने वाली है, आप लोग इसे भी देख सकते हैं। भाइयों आप लोग इस QBZ की स्किन को लेवल 7 तक अपग्रेड कर सकते हैं। भाइयों अभी 3.2 अपडेट में आने वाली ऑल क्रेट के कंप्लीट लीक्स नहीं आए हैं, जैसे इनके लीक्स आएंगे वैसे ही मैं अपने चैनल पर अपलोड कर दूंगा, क्योंकि भाइयों अभी 3.2 का अपडेट रोल आउट होना स्टार्ट हुआ है बीटा वर्जन के अंदर। जैसे ही बीटा वर्जन के अंदर कंप्लीट अपडेट आएगा उसके साथ में मैं आपको सारे लीक्स भी दिखा दूंगा। भाइयों आप लोग चाहें तो इस QBZ के अंदर क्रेट ओपनिंग कर सकते हैं, लेकिन मुझे तो भाइयों सबसे खतरनाक M4 की स्किन लगी है। जब भी M4 की स्किन हमारे BGMI के अंदर आएगी तो मैं उसके अंदर क्रेट ओपनिंग जरूर करने वाला हूँ। भाइयों आपको 3.2 के अपडेट में एक PP90 Bison की स्किन भी मिलने वाली है, आप लोग इसे भी देख सकते हैं।
आप लोग पी पी नाइन्टी बाइजन की स्किन को भाइयों लेवल सेवन तक अपग्रेड कर सकते हैं। मुझे पी पी नाइन्टी की स्किन भी भाइयों कोई ज़्यादा अच्छी नहीं लगी है। आप लोग हमें कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको P P ninety Bizon, Q B Z, M four और ए के एम में से कौन सी गन सबसे ज़्यादा खतरनाक लगी है। भाइयों मुझे तो सही बता रहा हूँ मैं आपको 3.2 के अपडेट में ए के एम और एम फोर की स्किन बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त लगी है। भाइयों जब भी एम फोर की स्किन या ए के एम की स्किन हमारे बी जी एम आई के अंदर आएगी तो मैं तो उसके अंदर क्रेट ओपनिंग जरूर करने वाला हूं। तो चलिए अब मैं आपको 3.2 के अपडेट में आने वाली अपग्रेडेबल बग्गी की स्किन भी दिखा देता हूं। आप लोग देख सकते हैं आपको 3.2 के अपडेट में B G M I and PUBG के अंदर दो मिथिक अपग्रेडेबल बग्गी की स्किन भी मिलने वाली हैं। भाइयों अभी इन बग्गी के फुल टेक्सचर नहीं आए हैं, जैसे इनके फुल टेक्सचर आएंगे वैसे ही मैं अपने चैनल पर अपलोड कर दूंगा। तो चलिए भाइयों अब मैं आपको 3.2 के अपडेट में आने वाले अवतार और अवतार फ्रेम भी दिखा देता हूं। आप लोग देख सकते हैं आपको इनमें से कुछ अवतार रॉयल पास के अंदर, अल्टीमेट सेट के अंदर, पॉपुलैरिटी बैटल के अंदर देखने को मिल जाएंगे। तो भाइयों आप लोग इन अवतार और अवतार फ्रेम को देख लीजिए। अब हम आज की वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। अगर आपको हमारी ये वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो आप लोग इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। भाइयों मैं इस वीडियो पर 50 लाइक का एम रखता हूं, तो प्लीज़ आप लोग हमारे 50 लाइक के एम को जल्द से जल्द कंप्लीट करवा दीजिए। तो भाइयों अब हम मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you so much friend, thanks for watching, take care, bye bye and love you guys.
Audio Jungle.